नमस्कार पनाम बहुत ही लंबा अंत्राल के बार आज रवरा से रूबरू उखे के स्वभाद के प्राप प्रभेल वेया है और आप सब के दिल से अभार प्रकट करता है यानी की बिगत जोन हमारा घर में घटना घटल घटना के बाद आप सब पूरे भुजपुरिया जहान के जोन साथ मिरल कि हम कहल जला कि सुख में तो सभे साथी होला दुख में भी साथी जे होखे हुए आपन हा तो रूबरा सभे यी देखा दनी ज़रूआ से हिसाब से हम देखनी के रूबरा सभे के सहयोग पोस्ट रहे हर कोई के जब पिता जी के दिहान तुभाईल तो सबसे पहले तो हम उघरी थोड़ा सा डिस्टर्ब रही लेकिन सबके ऐसे अभार प्रकट करता नहीं कि वो दुख के समय में भी रुबरा सभे हमरा संगे खाड़ा रही एकरा खाती पूरे भोजपूरी समाज युपी बिहार समस द सबसे खाड़ा रहे तो जे भी मित्र साथी भाई अभी हमरा पेज पे लाइब आके रुबरा सभे मैसेज कर रहल बनी हम भले ही नाम एक साथ लगतार रुबरा सभे के निखी ले पाउत लेकि सबके अभिनंदन अभार प्रकट करता नहीं कि रुबरा सभे अपन समय निका जी संतोष कुमार यदुवन्सी भाई अमित सिंग जी ललन कुमार जी अमर राज राजवर जी कान्हा मिस्रा जी बहुत बहुत अभार अवनीश कुमार जी अमरेंदल कुमार जी नीति सोजा शोखे सरगार जी अनिस यादो जी थेंक यू बाविंदन कस्यप मुहित कुमार शुकला जी कृष्णा चंद्रपांडे डबलू कुमार भाई शिंगर दिपू शिंगरा ठोर जी राहुल यादो जी रवी राय कुशी नगर जी आप सब के अभार प्रकट करता नहीं और बहुत ज्यादा हमेशा हमरा ओधीन हसास भाईल हम आज ही बात कहता है काफी एक डिड़ महीना के बाद हम लाई वाईल बनी जब हम आप सब के पोस्ट देखनी जब पूरे पूरे सोसल मीडिया पे जब सब के हम सहयोग देखनी तो हमके लागल के हम अखेले कहा बानी हम तो एक करूडो अच्छा बाद अच्छा लागा अजीत तिवारी बाबा थेंक्यू रविक कुमार जी दुर्गेश मिश्रा जी खुब खुस रह बाबु खुब आगे बढ़ा भगवान आगे बढ़ावस स्टेथ देवपाल दिपक कुमार दिपक गुपता नंदु यादो जी रिया यादो जी गुड़ अफ्टर नून बाबु कैसी है आप बलबीर कुमार जाह जी बिस्मिल्ला अंसारी भाई आपका मैसेज अभी मैं कुछ बोलूंगा विसेश नहीं मुझे पता है कि आप लोग क्या सुनना चाहते हैं मैं सबसे पहले आप सबका कमेंट पढ़ रहा हूं कि आप लोग क्या बोलना चाह रहे हैं और सभी लोगों का क्या रुजहान है किस तरफ रुजहान है हरिस पांडे जी नमस्कार आपको प्रियांसु पुक्ता रंजन पाल आशीश प्रताप पांडे भाई खुब खुस रहक खुब आगे बढ़ा राजा होजा अशोक कुमार जी निपक कुमार हरियोम यादो थैंक यू बाबू सबसे पहले तो धन्य बाद वेव कंपनी से एक उगाना इलहा जोना के रुगा सफेल अगतार आज भी साइट ट्रेंडिंग में बाई अठारा नमबर पे और कंटिन्यू ट्रेंड कर रहल बाद और इस सब आप सब के आशिरवाद दुगा प्यार है हम विसे ज्यादा दूली ना हम बात सिर्फ पढ़ी ले बहुत कुछ दिन राग पोस्ट पढ़ा तानी देखा तानी ज्यादा बोले के मतलब समझ में ना आवेला हम रहे ही जगते हम ज्यादा विसेश ना बोला जाए सुनी लियादो भाई फुल मॉर्णिंग संजेव वरून अशिश परता राकेश मिश्र जी प्रणाम मिता भाई प्रिंस कुमार सिंग जी ओधेश कुमार जी शोहन लाल जी संगीत देव शर्यूग यादव निखिल तिवारी जी शुक्रिया मेरे भाई रनवीर कुमार जी मधेपूरा से कैसे हैं भाई आप घंकित दूबे जी सबसे पहले ही बताएं कि रुगा सब्सक्राइब देखा तानी कि थोड़ा सा सब्सक्राइब लूज होगे महामारी में वेक्सिनेशन कंटिन्यू रुगा सब्सक्राइब ज हैंसे कि आवेला समय में अगर फिर कॉनों लहार आई तो कम से कम सब लुग सुरक्षित रही हम इह चाहता है कि हमार सुने वाला जनता जनार्दन जे प्यार असिरबात दुलार देवेला वो सारा भुश्पुरिया भाई कम से कम स्वस्त रही मस्त रही हुगा सब लुग मस मुकेश कुमार साहनी जी सही बात है आपका बात मैं पढ़ रहा हूँ मैं सबका मैसेज ही पढ़ रहा हूँ आसु यादो जी संदीप मल बिशेन जी बबलु दूबे जी सिल्पी सिंग जी एंक्यू पपु कुमार प्रिंश कुमार जी कमलेश राज जी प्रिया रोय थेंक्यू बाबु खुब आगे पढ़िये नयांतिवारी शुभम परकाश यादो बलबीर कुमार शाह जी प्रिकाश यादो सत्यम सरकार हम खुब बढ़िया वानी भाई आप सबके दूआ सिर्बात से आपन बता हैं अजीत तिवारी बाबा शुक्रिया ससी कांत गौन कौन बात ना बाबु मजाक होके कि चाहिए मजाक मस्ती देखिए ये समाज है जनेव धारी प्रामण गुड आफ्टर नून भाई हो नितिश शिंग राजपूत देखिए ये समाज है अगर आप हमसे मजाग करते हैं हमें कुछ बोलते भी हैं चाहिए हम पे नराज भी होते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि यहां घर एक विचार्धारा के आद्मी सबका अपना अपना बीचार है सबका अपना अपना मत्त है सबकी अपनी बाते हैं ह। और हर आदमी को अपने बात रखने की स्विक्षा है उसी तरह हमारे भोज़कूरी समाज में भी हर सुनने वाले ब्रक्ति का अपना अपना विचार है अपना अपना उनका बेवहार है उनका एक अपना अलग सिस्टम है अगर वो रागेस मिस्रा कुना राजगी में 200 बोल भी पैटाला न चाहिक हो खेल पैटाला सभ है गाल जी तो पूछ के थोड़े आवे लेकी के करा दुआरी पो जाए कि करा दुआरी पो निखे जाएगा तो आज गाले को महाल चलल बा महाल में बस एके बात बाग भाई कुछ अउखे के हूखे पॉछ आपक पैशा विसा तो म जब बहुत कि अपना के बाद भाद नहीं हम किसी के लिए या किसी के लिए मैं कुछ नहीं बोल सकता हूं दिपक विश्रा जी अब मेरा बात सुनी है आप लोग का मैसेज मैं पढ़ लिया आप अपनी बात रख रहा हूं अच्छा लगेगा तो भी एक्सेप्ट किजिएगा आप बुरा लगेगा तो भी मुझे दो डांट दिजिएगा चाहे दो सब उल्टा बोल के चले जाएगा क मैं खुद बोल रहा हूं मैं पॉल्टिक्स भी कर चुका हूं और मैं आज कलकार भी है लेकिन जनता से दो तिन सवाल एक कलकार होने के तोर पे मेरा भी है अगर आप लोग का इजाजत होगा कि भाईया आप अपनी बात पूछ सकते हैं तो मैं पूछूंगा तो फिर उस प से उल्टा सिधा कुछ बोलिएगा मत उसका जबाब दीजिएगा अच्छे से पहले आप लोग उधर से कमेंट कीजिए कि क्या मैं आप लोगों से दो तिन तिन चार पांच बाते रख सकता हूं अगर आप लोग का आदेश हो तो हम बोल के चुप होगा हैं जब तक आप लोग नहीं बोलेंगे कि भाईया कुछ आप बोलिए चाहे आप कहिए तब तक मैं कुछ नहीं बोलूँगा लेकिन हम आज आप लोगों से मैं भी देख रहा हूं सोसल मीडिया हम सोसल मीडिया पिछले एक डेढ़ महीना से हम देख रहे हैं जब से पीता जी का डेट हुआ था तो मैं कुछ बोल नहीं रहा था और हक हर आदमी को बोलने का है हर कलाकार को बोलने का हक है अगर आप लोग आदेश होगा तो आज मैं उनस सभी बिंदू पर बात करना चाहूंगा अगर आप लोग हमसे बात करना चाहते हैं तो अगर गाली गलोज करना चाहते हैं तो हम आप ही चाहते हैं आप लोग से बात नहीं कर पाएंगे अगर आप लोग गाली गलोज नहीं करेंगे और किसी बीसे पर बरतलाब करना चाहेंगे तो मैं आपके साथ तयार हूं बरतलाब करने के लिए उस हर बिशे पर जिसका आंसर आप लगतार आवाज उठा रहे हैं चाहे समाज में बाते रख रहे हैं चाहे भोजपूरी गीत संगित पर बात कर रहे हैं जो भी अभी तक हुआ है, घटनाय करम जो भी हुआ है उस पे अगर आप बात करने के लाइक हैं या आप बात करना चाहते हैं मेरा बहुत क्लियर है क्योंकि आप सब भगवान हैं आप सब जज हैं आप सब से बच के हम लोग कहा जाएंगे आप लोगों से हम लोग बच के कहा जाएंगे लेकिन आप लोग पहले बताईए कि आप लोग से बात किया जाए अतुल मिश्रा भाई मैं सबका जबाब तब ने दूंगा जब आप लोग मुझे बात करने को मौका देंगे कि हम बात तो करें आप लोग पहला पहली बात है कि सोसल मीडिया मतलब फ्रस्टेशन का दुकान बना लिये हैं कि भोरे आख खुलत आम हमें दत्वन कर चैबरस कर एक रबत लाग गारी लीखे तीक उना महांता के काम थोड़े हो कि गारी लीखों महांता के काम ना हो किसी बिशे को उठाना अच्छी बात है मेरे कहने का मतलब है कि हर बात को उठाना अच्छी बात है समाज में हर बात को उठाया जाता है लेकिन उसका एक तरीका होता है उसका एक तरीका होता है और उसको आप बहुत सारी ऐसी बाते हैं जब हम बोलेंगे तो कल सुबह पूरे यूट्यूब पे हमको डाल के और ना जाने कितना अभद्र अभद्र बात लिख दिया जाएगा लोगों को बुरा लग जाएगा अतुल मिस्रा जी एक बात बताईए सच बात किसी को पच्टा है क्या किसी को अपना तही खटा लगता है अगर मैं पॉइंट रखना सुरू कर दूँ तो उसका जवाब आप लोग देंगे आप लोग साथ देंगे नहीं देंगे आप लोग हड जाएंगे सचाई पर कोई साथ नहीं दे सकता है ना अगर सचाई मैं बोल दूँ मैं सतरा साल से संगीत लाइन में सतरा या पंद्रा साल तो हो ही गया चोदर पंद्रा साल हो गए इतना दिन पिताने के बाद मुझे क्या नहीं पता है और मैं किस बात का जवाब नहीं दे सकता हूँ आप लोगा हर बात का जवाब दे सकता हूँ लेकिन सच ये है कि के हुआ अपना दौही के खटा ना कहे अगर मैं कोई बात रख दूँगा तो कलसुवा पता चलेगा कि सारे लोग राकेश मिश्रा के विरुष में यूटूब पे अपने यूटूब पे फोटो लगा के और डाल दिये कि पता नहीं कितने सारे बात लिख देंगे जब कि सचाई कोई नहीं लिखेगा भोजपूरी का सबसे पॉइंट नंबर एक मेरे तरब से मेरा पहला पॉइंट नंबर एक है कि जब भोजपूरी में मैंने गाना गाया कि बेटवा मिठाई हो गई बेटिया पराई हो गई मैंने अभी दस दिन पहले एक गाना गाया निर्गून मैंने बहुत सारे ऐसे गाने गाये अभी जो हाल फिलाल में आया है कोविट काल में चाहे जो भी कुछ इमोस्नल गाने गाये जैसे आज ही मैंने अपने एक रेकेस मिष्वा ओफिसियल से गाना रिलिज किया एक बहुत प्यारा सैट सोंग आप लोग बता दीजिए कि हम चितने अच्छे गाने अभी तक रिलिज किये हैं अच्छे मतलब कि गाने का एक अपना कर्टेगरी होता है सेट सोंग अलग हो गया, इंटर्टेन्मेंट के लिए गाना अलग हो गया, निर्गुन अलग हो गया, पुर्वी अलग हो गया, भैर्वी अलग हो गया, सिंगार रस का गाना अलग हो गया, पहले तो भोजपूरी भासा का 40% किसी को नौलेज नहीं है, लेकिन ये बात कहने प से कहा जाता है भोजपूरी गीत संगीत का कितना बिधा है ये किसी को जनकारी तो है नहीं पहली बात दूसरी बात हम आप सब से एक सवाल कर रहे हैं कि जब भी भोजपूरी में कोई अच्छा सेट सोंग आता है निर्गून आता है पुर्वी आता है तो क्या भोजपूरी के जितने यूटूब चलाने वाले लोग हैं, जितने भी यूटूब चलाने वाले लोग हैं, क्या वो अपने चैनल पे इस बात का खबर साम को चलाते हैं, कि एक बहुत बढ़िया गाना आ रहा है राकेश मिश्रा का, आप लोग सुवा में जरूर सुनियेगा, नहीं चलाते हैं भाईजी, बुरा मत मानियेगा, बुरा लगेगा तो हाथ जोड़ के माफीच आता हूँ, अब सच बोलने जा रहा हूँ, कोई भी कलकार राकेश मिश्रा छोड़ दीजिए, अगर कोई भी भोजपूरी में अच्छी गाने आते हैं, जैसे सेट्स होंगा गया, जैसे कोई भी बड़े श्टार, छोटे श्टार, कोई भी कलकार गाना गया, अगर वो निर्गुन गा दिया, पुर्वी गा दिया, तो क्या किसी कलकार के गाने को उठा के आज जो सोचल मीडिया पर प्रमोशन चल रहा है, वो कभी ये कहते हैं, कि नहीं, राकेश जी देखिये, ने को गरीबों पर बड़ा अच्छा गाना गाया है, इस गाना को सुनना चाहिए, उस गाने का भीवर जानते हैं कितना होता है सर, उस गाने का भीवर आपको पता है, मैंने पंद्रा दिन पहले एक निर्गुन गाया है एंगल म्यूजिक में, उस गाने को जानते हैं कितना लोग सुने हैं, पंद्रा दिन में असी हजार लोग सुने हैं, पंद्रा दिन में असी हजार लोग सुने हैं, लेकिन अब सारे लोग को नराज़्गी क्यूं होगा, क्यूंकि बुरा मत मनिएगा हर आदमी न, हर आदमी अपने सक्सेज के लिए मेहनत कर रहा है, चाहे वो चैनल पर कोई बोले, चाहे वो कहीं बोले, चाहे गीत संगित के लिए बोले, वो सारे लोग सिर्फ ये जान रहे हैं कि किसी न किसी टारगेट वाली बात को रखोगे, तो सही होगा, इसी में न किसको ग्यान हुआ है नहोगा हम भी आज भी सिख रहें आगे भी सिखेंगे हम संगीत का जितना भी बिधा है हम संगीत की तरह जानते हैं हम आज तक कलाकारी की हैं तो हमको सिर्फ संगीत ही समझ में आया है और कुछ भी से समझ में नहीं आता है लेकिन मेरे कहने का मतलब है कि आप सभी भगवान है आप सभी दर्शक बंदु है आपका बिचार आप गाली भी देंगे तो अभिनंदन है आप प्यार भी देंगे तो अभिनंदन है हम कलकार हैं कोई भी कलकार आपको कुछ बोल नहीं सकता है उसका काम है इंटर्टेन्मेंट करना उसका काम है आपको प्यार देना वो प्यार ही देगा तो आपसे प्यार ही करेगा लेकिन प्यार करने का मतलब है कि आपको सपोर्ट करना पड़ेगा न बोस जब गाने आएंगे अच्छे जब गीत होंगे जब गीत संगीत होगा और देखिए गीत संगीत यह entertainment है जिस तरह बजार मजाते हैं तो हर प्रकार की चीज़े आपको मिलती है उसी तरह गीत संगीत में हर प्रकार का बिधा अलग-अलग है हम अपना काम अपने हिसाब से करते हैं हाँ आपकी एक बात सही है मैं सारे सारे लुगों की इस आवाज के साथ हूँ कि हमें कंट्रोल करना चाहिए हमें एक लिमिट में काम करना चाहिए हमारे गीत संगीत का एक डायरा हो हमारा एक लेबल हो इसके लिए मैं पूरे आईए और मैं आपके साथ हूँ आप लोग जैसा चाहेंगे वैसा सौंग आएगा लेकिन सूच भी थोड़ी सी अपनी चेंज करनी पड़ेगी अगर किसी बात को एक महौल बना दिये गए तो उस बात को पकड़के आप हर चीज को उसमें नहीं लपेट सकते हैं हमारे कहने का मतलब है कि आप लोग एक दम सही बोल गहें लेकिन किसी भी चीज को सुधारने के लिए आपको उसके साथ खड़ा होना पड़ेगा और भायचारे के साथ खड़ा होना पड़ेगा आपको एक भाई समझे एक को भी कलाकार है वो आपका भाई है ना आपके घर में आपके भाई नहीं है छोटे बड़े भाई नहीं है वो भी तो किसी मा कलड़का है वो भी तो किसी घर का बच्चा है हर कलाकार आपका भाई है सर आप सभी जनता जनारदन हैं तो आप सब के हम लोग भी आपके परिवार ही हैं आप लोग हमें प्यार देते हैं तभी तो आज हम लोग हैं हम लोग के दुसरा काम करते हैं आज आप ही लोग का असिरवाद से न, आज आप ही लोग का असिरवाद से हम लोग का भी परिवार दूगो रोटी दाल खाता है सर, आप लोग असिरवाद देते हैं तब हमारे घर में भी परिवार चलता है, चाहे हमारे सदस लोगों का घर का चुला जलता है, आज जितने छ सपोर्ट होगा तो चलाएंगे आप लोग ठीक है नराजगी में मुझे चार गाली आप दे दे रहें लाइब में आके गाली दे रहें तो गाली देने से आपको लग रहा है कि आप बहुत महान है गाली दे दिये तो इससे आपका बहुत बड़ा नाम हो गया अरे वाह वाह व गाली दिये हैं वो मेरे सबसे प्रिये हैं क्योंकि कम से कम मुझे गाली तो दिये गुस्सा में आके नहीं तो पता नहीं प्यार तो कभी जताते नहीं है कम से कम गलिये दिये तो समझ में आये कि प्यार करते हैं कि तो मेरा कभी किसे से सिकायत नहीं है आज यूटूब पे जितने भी बाते उठ रही हैं जितनी भी बाते उठ रही हैं यूटूब के द्वारा एक एक छोटे और बड़े जितने भी चैनल पे न्यूज बनाये जाता है भोजपुरी के बारे में चाहिए भोजपुरी कलकार के बारे में चाहिए भोजपुरी गित यही मेहनत कर रहा है वो भी हमारे भाई बेन है वो भी हमारे मित्र साथी दिया करते हैं मेरे कोई बात नहि определенно मेरा लाइब में आप लोगों से सिर्फ रिक्वे़स्ट है कि आप सभी परिवार है किसी भी चीज को बहुत ज्यादा उसको उल्टा सिधा करके śaye बहुत ज्यादा बढ़ा चड़ा के पेश करने से ज्यादा जरूरी है हम लोग उस चीज को सही करें इसमें पूरा परिवार साथ है आप सभी लोग का असिरबात प्यार है आप सब लोग उस तरह की चीजों को करिए बद्रियनात साह जी हम भुजपुरिये बें बोलतनी भाई नहीं हरिंदर कुमार जी मैंने जो बोला मैं यहीं तो बोला कि यह से फेस्बुक लाइब को कुछ बोलो गुनाह वा कि बात को आप आदमी पूरा नियूज बना ली हैं महुआ के अब पता चली कि तुह खराब होगी लो हमारा कहें कि मतलबा कि हर बात के एगो तरीका अगर आपन महांता पुझात है कि यहां के फेस्बुक पर गारी देवक चाहिए तो वह महांता वहीं महांता के हिसाब से काम करी कि हुमाना थोड़े करी लेकिन ओकर दोसर भी कारण ओकर दोसर भी रास्ता बार अतुल मिश्रा जी आपकी बेटी का जनम दिन हैं उनको जनम दिन क कि ब्ळूत है जतना भी भोचपुरी सुने वाला भाई बहें शात्ती समाज परिवार अपाल के आशिरवात फ्यार दूलार भोचपुरी भासा के मिनला ओर्री ठीक कुछ पूरी भासा में कंट्रोलिंग एको चाहिए एको पर्दा चाहिए एको सिस्टम में चाहिए तो इंटर्टेन्मेंट के तरीका हमेशा गलत ही ना हो ला आप जब और जोस्ति के अब एकदम ठानिये लेव कि दिने राथ हमारा मने उल्टे होकर आप बोला ही के बार तो ओकर कोनों जबाब नहीं नहीं धर्मिंदर परधान जी ऐसा आप क्या है कि मैं बोला तो कि फेस्बुक पर बोलने और लिखने में पैसा थोड़े लगता है कुछ भी बोल सकते हैं यह कहावत है कि जिसकी जैसी सोच रहेगी वो ऐसा सोचेगा उसका तो भाई जबाब भी नहीं है मैं अभारी हूँ मैं प्रस्णली अपने लिए लाई भाया हूँ और अपने लिए बात बोल सकता हूँ कि मैं अभारी हूँ मैं यूपी बिहार समस्त देश के कोने कोने में रहने वाले हर भोजपुरिया दर्शक हर भोजपुरी भाई हर भोजपुरी बैन हर भोजपुरी भासा से जो प्यार करता है उन सभी परिवार के लोगों का आभारी हूं कि आप लोग मुझे इतना प्यार दुलार आश्रिवाद देते हैं और मैं यहीं चाहूंगा कि मैं कभी भी किसी का कभी किसी का दिल मेरे से नदुखे बस हम अपना अच्छा काम करें हमारा काम है कि हम आपके लिए इंटर्टेंड्मेंट करते रहें आपके लिए हम अपनी मेहनत करते रहें मेहनत में, चीजे आएंगी, जाएंगी चीजे आएंगी जांगी लेकिन हमारा काम है कि हम सब आपके लिए खड़े रहे हैं हम कोशिष करते हैं या कोशिष mudarला हमेशा हम हमेशा सोची लगी कभी समाजी गीत कभी शिब्चारा केक गीतskेgeet कि हम अपना लिमिट जानते हैं आडियो वीडियो का जमाना है तो वीडियो सुटिंग करेंगे ही करेंगे आप सिनेमा देखते हैं तो आपको मजा आता है उसमें सिन दिखते हैं तो आपको हिंदी हॉलिवूड में सिन दिखता है तो मजा आता है लेकिन अब क्या है कि भोजपूरी में आपको पता है कि भस भोजपूरी में कुछ करना थोड़े है कलाकारों का अराम से कारी सुना देना कोई तिकत नहीं है वो कुछ बोलेंगे थोड़े अब जबरजस्ती का टार्गेट करना है तो उसका तो कोई जबाब नहीं है अगर जबरजस्ती का ड्रामा करना है तो उसका कोई जबाब नहीं है आप कान में हेड़फोन लगा के मुबाइल पर फिलिम देखते हैं तो आपको प्रॉलम नहीं होता है सिनियमेंस सिन एगा तो को प्रॉब्लम नहीं होगा है लेकिन राकीष मिस्रह गाना कर दिए वीडियो बना दिए तो आपको बहुत समस्य काना से रही है राकbon सिरा के गल मेटी यह दो इस पू़गर जाएं कि राकेश मिस्रा को इतना ना गाली दो इतना डाटो इतना बोलो कि वो बेचारा अब बरबाद हो जाएं लेकिन मुझे जितना पता है मैं फिर बोल रहा हूं जाके पता कर लिजिए आप लिख रहें ना फेस्बुक पे आपको कितना नो ले ले स कि मैं लाश्ट curator कर अगरा सकता हूं तो सिंगार रस के पैट रहा हो सुझा ऊधार सोता है वह आं आपको पता हुगा कि अ के दृट ले button करता हूं बाबु परदीब जी जनम दिन की बहुत बहुत बधाई आपको खुब आगे पढ़िए कमल की सो राजु भीया गोड़ लागतनी बहुत अच्छे गितकार है हमारे भुजपुरी इंडर्श्टी के कमल की सो राजु भीया हम देवर के टार्गेट करें में चाहें गाली दिकुछ भी रवें कष्यांट नहीं चाटर्था क्या है अब आधि प्रोच्पुरी समाज हमारा अब्सक्रान बढ़ता है भुजपुरी भासा का आप लोग हमारे रवीज़ियन है और मैं कभी भी चापलूसी गिरी बात नहीं करता हूँ, इसलिए बदनाम हूँ, पूरे मार्केट में, पूरे यूटूब नूज पे भी बदनाम हूँ, इसलिए हूँ कि मैं चापलूसी गिरी बात नहीं करता हूँ, मैं जो बात करता हूँ, जितना समझ है उतना ही बात करत सतन कुमार जी हम दिल पे बात नहीं ले रहा है हमारे कहने का एक ही मतलब है कि राकेश मिस्रा का बिरोध अगर हो रहा है तो राकेश मिस्रा के गाने से प्रॉलम नहीं है राकेश मिस्रा से प्रॉलम है क्योंकि कुछ हर पार्टी के उमिद्वार के अपोजिशन खड़े रहत लेकिन आप दस नहीं दस हजार मिलके टार्गेट कर सकते हैं लेकिन और तीस उन चालिस करोन जनता है मेरे साथ आसिरवाद के लिए खड़ी है मैं आग तक अपने गाना रिलीज हुआ है तक किसी यूट्यूब पे बनाने वाले लोगों से नहीं बोला हूँ कि मेरे गाने का न्यूज बना दीजिए चाहे मेरे खेत में मकई कटने का न्यूज बना दीजिए चाहे मेरे सट पहने का न्यूज बना दीजिए क्योंकि हमको भरोसा वो 40-45 करोन जनता पे है गाना अच्छा होगा गीत अच्छा लगेगा वो सुनेंगे ही सुनेंगे और मैं अपने सभी सभी कलकार भाईयों और सभी का जैसे आप सब मेरे गार्जियन है मैं सभी का समान करता हूँ संजे राय जी हम सच बोल रहे हैं संजे राय जी हम सबका समान करते हैं हमको किसी से कोई भेदभाव नहीं है हमारे लिए सब एक बराबर है सभी मेरे भाई एक बराबर है बस आप लोगों से यहीं निवेदन है कि आप लोग अगर चाहते हैं कि कुछ भोजपूरी में बड़ा हो अच्छा हो और ये भासा बहुत अच्छा हो तो इसके लिए आप लोग को प्यार से टेकल करना पड़ेगा इसके लिए आप लोग को कदम से कदम मिलाना पड़ेगा और कदम मिलाके हम लोगों भोजपूरी को आगे ले जाना पड़ेगा मेरा यहीं निवेदन है और रोगरा से खाती ये गो जो भी बाया लोग आपन चर्चा करी बहुत बड़ा गुड नीज भी बाया कि सुपर हिट गाना के जोन रोगा सब आल इंडिया लेबल पर सुपर डुपर हिट गाना करो नी राजा जाईना बहरिया और राजा जावान हम लग का उद्दूनों गाना के सुपर हिट सीक्वेल बहुत जल्दी आप सब के बीच में आवे अलाबा और हम्रा उमीद कि रूरा सब है अपना रगिसवा के अपना छोट भाई के अपना घर कलगया के असिरबाद प्यार दुलार अनगा देव सब है और यह उमीद हम हमेशा राखिला जाने आन जाने में हमार कोनों भी सब दिस अगर के हुग के तुरूटी पहुंचा लोके हाथ जोड़के छम